हेलो दोस्तों, मैं हूं आपकी Sakhi Rukku. Welcome to my channel. दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे और आपकी प्रेग्नेंसी भी बहुत ही हेल्दी और हैप्पी चल रही होगी। दोस्तों, आज की इस वीडियो में आज हम बात करेंगे कि प्रेग्नेंसी के दौरान कौन से स्पाइसेस आपको खाने चाहिए और कौन से स्पाइसेस यानी मसाले आपको नहीं खाने चाहिए, उन्हें अवॉइड ही करना चाहिए प्रेग्नेंसी के दौरान, जिससे कि आपकी प्रेग्नेंसी में कोई कॉम्प्लिकेशन पैदा ना हो, जैसे कि जल्दी से आपको लेबर पेन आ जाए या फिर प्रीमेच्योर डिलीवरी के जो चांसेस है वो आपके बढ़ जाए या फिर आपको ब्लीडिंग वगैरह स्टार्ट हो जाए। तो इसके लिए कुछ मसाले ऐसे होते हैं जिसे आपको अवॉइड ही करना चाहिए। जैसे कि अगर हमें कोई भी प्रॉब्लम हो नॉर्मल डेज में तो हम क्या करते हैं, होम रेमेडीज़ को इस्तेमाल करते हैं। जो हमारे घर में मसाले वगैरह होते हैं उसका हम सेवन करते हैं। तो ये चीज़ें हमारी प्रेग्नेंसी के दौरान अलग हो जाती हैं, क्योंकि प्रेग्नेंसी में हमारी जो कॉम्प्लिकेशंस है वो बढ़ सकती है ऐसी कुछ चीज़ों का सेवन करने से। कुछ चीज़ें ऐसी होती है जिसे हम नॉर्मल लाइफ में खा सकते हैं, लेकिन जब हम प्रेग्नेंट होते हैं तो इन चीज़ों को हमें अवॉइड ही करना चाहिए। ये हमारी प्रेग्नेंसी के लिए सेफ नहीं होती है। और अगर आप ऐसी चीज़ों को कुछ होम रेमेडी समझकर प्रेग्नेंसी में लेती है, ज़्यादा मात्रा में लेती है अगर, तो इससे आपको और आपके बच्चे को नुकसान हो सकता है। तो आज हम यही जानेंगे कि कौन से स्पाइसेस को आपको कितनी मात्रा में लेना सेफ है और कौन से ऐसे स्पाइसेस है जिसे आपको टोटली अवॉइड ही करना चाहिए प्रेग्नेंसी के दौरान। तो दोस्तों, इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी फ्री है, क्योंकि आपको यहाँ पर डेली ही ऐसी हेल्पफुल वीडियोस मिलती रहेगी। तो सब्सक्राइब ज़रूर करें इस चैनल को और साथ ही लाइक करें इस वीडियो को अगर आपको देखने के बाद ये वीडियो हेल्पफुल लगती है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। सबसे पहले बात करेंगे दोस्तों कुछ ऐसे स्पाइसेस की जिसे आप प्रेग्नेंसी में ले सकती है और ये आपको कुछ भी नुकसान नहीं पहुँचाएंगे, बल्कि आपको ये फायदा पहुंचाएंगे प्रेग्नेंसी के दौरान। तो कौन से स्पाइसेस है जो आपको खाने चाहिए उसके बारे में हम पहले बात करेंगे और इसके बाद बात करेंगे कि कौन से स्पाइसेस आपको नहीं खाने चाहिए। सबसे पहली चीज़ है हल्दी। हल्दी आपको कैसे खानी चाहिए, कितनी अमाउंट में खानी चाहिए और इसको खाने से आपको कौन-कौन से फायदे मिलेंगे। हल्दी ये एक पेन किलर का भी काम करती है। प्रेग्नेंसी में आपकी बॉडी में बहुत ही जगह पर दर्द रहता है, तकलीफ रहती है, तो अगर आप हल्दी का सेवन करती है तो ये तकलीफ आपको नहीं रहेगी और साथ ही जो छोटे-मोटे इन्फेक्शंस होते हैं वो आपको नहीं होंगे। साथ ही ये एक डिटॉक्स की तरह भी काम करता है, जैसे कि आपके शरीर में जो विषैले पदार्थ है उसे वो बाहर निकाल फेंकता है। आपकी इम्यूनिटी को बूस्ट करेगा, साथ ही आपके बच्चे की इम्यूनिटी को भी बूस्ट करेगा। तो हल्दी ये बहुत ही अच्छा काम करती है। इसे आपको कितनी लेनी है डेली, तो आप इसे सात से आठ ग्राम डेली ले सकती हैं। तो हल्दी को कैसे लेना है, सब्जी वगैरह में आप डाल सकती है। रात में स्पेशली आपको हल्दी वाला दूध बनाकर पीना है। एक ग्लास दूध लेना है और सिर्फ एक ही पिंच हल्दी इसमें आपको ऐड करनी है और इस दूध को आपको प्रेग्नेंसी के दौरान रोज रात में पीना है। इससे आपकी इम्यूनिटी भी अच्छी बनी रहेगी और आपकी प्रेग्नेंसी भी बहुत ही अच्छे से रहेगी, हेल्दी रहेगी। तो प्रेग्नेंसी में हल्दी लेना बहुत ही अच्छा होगा आपके लिए भी और आपके बच्चे के लिए भी। नेक्स्ट है दोस्तों अदरक। तो अदरक का यहाँ पर क्या काम है, स्पेशली प्रेग्नेंसी के पहले तीन महीने में अक्सर गर्भवती महिलाओं को नोजिया, वॉमिटिंग वगैरह की दिक्कत रहती है। तो ऐसे में आप अदरक का छोटा वाला टुकड़ा अगर अपने मुंह में रखती है तो इससे आपको मुंह में पानी आना, नोजिया, वॉमिटिंग की दिक्कत नहीं रहेगी। इसके अलावा आप ये भी कर सकती है कि छोटा सा आपको अदरक का जो जूस निकाल लेना है और इसमें नींबू का रस ऐड करना है, थोड़ा सा, और इसे मिलाकर आपको इसे चख लेना है। तो इससे भी आपको नोजिया वॉमिटिंग की जो दिक्कत हो रही है वो नहीं होगी। इसके अलावा अगर आपको प्रेग्नेंसी में भूख नहीं लगती है, खाना खाने का मन नहीं करता है, तो ऐसे में आपको क्या करना है, खाना खाने के एक घंटा पहले अदरक का थोड़ा सा जूस निकाल लेना है, बहुत ही थोड़ा, और इसमें थोड़ा सा शहद मिक्स करना है और इसे खा लेना है।
और
इससे आपको बहुत ही अच्छे से भूख लगेगी, अच्छे से आप खाना खा पाएगी। और अगर आपको जो मेडिसिन चल रही होगी भूख लगने के लिए, वो भी मेडिसिन आपकी बंद हो जाएगी और आप अच्छे से खा भी सकेंगे, आपको नोजिया और वॉमिटिंग भी नहीं होगी। तो अदरक भी आपकी प्रेग्नेंसी में बहुत ही अच्छे से हेल्प करता है। तो आपको कितनी अमाउंट में लेना है, तो रोज़ बहुत ही छोटा सा टुकड़ा आपको लेना है और ऐसा नहीं करना है कि दिन दिन भर आप अपने मुँह में अदरक चबाए हुए हैं, ऐसा बिल्कुल ना करें, या फिर दिन भर आप उसका जूस निकाल कर पी रही है, ऐसा भी नहीं करना है। मैक्सिमम तीन टाइम दिन में जूस निकाल कर आप इसका पी सकते हैं। बहुत ही छोटा सा टुकड़ा लेना है। नेक्स्ट दोस्तों, जो हमारे घरों में बहुत ही ज़्यादा इस्तेमाल होता है वो है काली मिर्च यानी ब्लैक पेपर। तो काली मिर्च के अंदर एक ऐसा तत्व होता है जो आपकी ब्लड शुगर को कंट्रोल रखने में मदद करता है।
तो
जिन लोगों को प्रेग्नेंसी के दौरान जेस्टेशनल डायबिटीज की समस्या है या फिर हिस्ट्री रही है डायबिटीज की, तो वो इसका सेवन कर सकती है। इससे आपका ब्लड शुगर कंट्रोल में रहेगा। और अगर आपको प्रेग्नेंसी में डायबिटीज वगैरह की समस्या नहीं है, आपकी हेल्दी प्रेग्नेंसी है, तो ऐसे में भी आप काली मिर्च का सेवन कर सकती है।
और
ये आपकी प्रेग्नेंसी को हेल्दी बनाए रखेगा। नेक्स्ट है दोस्तों इलायची। इलायची तो वैसे हमारे किचन में बहुत ही ज़्यादा फेमस होती है, हर छोटी बड़ी चीज़ में हम इसका इस्तेमाल करते हैं।
है।
सुबह की चाय पीने से लेकर रात में दूध पीने तक हम इसका कई बार इस्तेमाल करते हैं। तो आपको प्रेग्नेंसी में हरी इलायची लेनी चाहिए या नहीं, तो आप इसे ले सकते हैं।
है।
प्रेग्नेंसी में आपको एनीमिया की जो तकलीफ होती है, जैसे कि आपका जो हीमोग्लोबिन है वो डाउन हो जाता है, तो अगर आप ऐसे में चाय में या फिर दूध में इलायची का सेवन करती है थोड़ी मात्रा में, ये आपको एनीमिया नहीं होने देगा और ये आपके खून को डिटॉक्स भी करता है।
तो
तो आप बात करेंगे कि ऐसी कौन सी चीजें हैं जिसे आपको प्रेग्नेंसी के दौरान नहीं लेनी चाहिए।
है।
तो सबसे पहली चीज इसमें आती है मेथी का पानी या फिर मेथी दाना। अगर आप इसको प्रेग्नेंसी के दौरान लेते हैं तो ये आपके बच्चेदानी में कॉन्ट्रैक्शन पैदा करेगा। जो डिलीवरी के टाइम पर जो प्रोसेस होनी चाहिए वो पहले ही स्टार्ट हो जाएगी, तो इसलिए आपको मेथी दाना या फिर मेथी का पानी इस्तेमाल नहीं करना है। दूसरी चीज है दोस्तों हींग। तो हींग आपको किस तरह से नहीं लेना है और क्यों नहीं लेना है, तो हींग को अगर आप सब्जी वगैरह में इस्तेमाल करती है या फिर सब दाल वगैरह को तड़का लगाने में इस्तेमाल करती है, तो इस तरीके से आप हींग को खा सकती है। लेकिन जब आपको पेट में गैस रहती है, कब्ज रहती है, तकलीफ वगैरह रहती है, या फिर आपका खाना अच्छे से हजम नहीं हो पाता है, तो ऐसे में आप देखते ही होंगे बहुत ही कॉमन सी चीज़ है कि घर के लोग हमें सजेस्ट करते हैं कि हम पानी में हींग को मिलाकर इसे पी लें। तो इस तरीके से आपको हींग को नहीं लेना है। इससे आपको अर्ली प्रेग्नेंसी की जो प्रोसेस होती है वो स्टार्ट हो जाएगी और आपकी प्रेग्नेंसी में प्रॉब्लम आ सकती है। हींग को आप सब्जी और तड़के में डालकर खा सकती है, लेकिन अभी जो बताया है उस तरीके से नहीं खाना है। नेक्स्ट दोस्तों सफेद तिल, इसका भी सेवन आपको प्रेग्नेंसी में नहीं करना है क्योंकि इससे भी आपको अर्ली डिलीवरी की प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगी और आपकी प्रेग्नेंसी में डिस्टर्बेंस हो सकता है। नेक्स्ट दोस्तों दालचीनी। तो दालचीनी का सेवन भी आपको नहीं करना चाहिए। जब आप कंसीव करने का ट्राई करती है यानी प्रेग्नेंसी के पहले, तो ये आपको फायदा पहुंचाती है, लेकिन जब आपकी प्रेग्नेंसी कंफर्म हो जाती है तब आपको इसका सेवन नहीं करना चाहिए। दालचीनी को आप सब्जी वगैरह में डालकर खा सकती है, लेकिन अगर आप दालचीनी वाली चाय पीती है या फिर इसका पाउडर बनाकर इसे गर्म पानी में मिक्स करके पीती है तो ये आपके लिए बिल्कुल भी सेफ नहीं है।
इस तरीके से आपको दालचीनी को नहीं खाना है, ये आपके बच्चे को नुकसान पहुंचा सकता है। दोस्तों, प्रेग्नेंसी के दौरान कोई भी छोटी बड़ी चीज़ को खाते समय आप क्या करें, पहले तो इस चीज़ के बारे में अच्छे से जान लें या फिर अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें कितनी मात्रा में लेना है। इसकी मात्रा भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप इसे ज़्यादा मात्रा में लेती है कोई भी चीज़ को तो ये आपको और आपके बच्चे को नुकसान पहुँचा सकती है। तो इसलिए डॉक्टर से भी कंसल्ट करें और अपने खुद भी इसके बारे में जाँच करें। प्रेग्नेंसी के दौरान आप आपकी इम्यूनिटी को बढ़ा के रखें ताकि आपको कोई भी प्रॉब्लम ना आए। इसके लिए आप नींबू ले, मौसम्बी ले, साथ ही आप संतरा वगैरह का भी इस्तेमाल करें, जिससे आपकी इम्यूनिटी नेचुरली बूस्ट हो और आपके बच्चे को और आपको कोई भी दिक्कत ना हो और आपका बच्चा भी हेल्दी रहे। तो दोस्तों, उम्मीद करती हूँ इस वीडियो में आप जान गए होंगे कि आपको प्रेग्नेंसी में कौन से स्पाइसेस लेने चाहिए और किन स्पाइसेस को आपको अवॉइड ही करना चाहिए। दोस्तों, अगर आपको मेरी ये वीडियो हेल्पफुल लगी होगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। तो फ्रेंड्स, मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए good bye, take care, stay healthy, stay happy and thanks for watching.